नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल दोस्तों आज मैं आपके लिए बहुती जवर्दक वीडियो लेकर आया हूँ यह उपाय या यह तोटका केले के पेड से करना है केले के पेड के बारे में आज हम इस वीडियो में बताएंगे किस प्रकार से आप केले के पेड से उपाय करेंगे तो आपके घर में धन धानने की बरसात होने लगेगी वीडियो सुरू करने से पहले दोस्तो अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप इसे सब्सक्राइब कर ले क्योंकि हम हर रोज लेकर आते रहते हैं आपके लिए ही ऐसी चवर्दस वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुक्मई बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुक्मई जीवन तो दोस्तो अब हम बात करेंगे केले के पेड़ से किये जाने वाले उपायों के बारे दोस्तो, जीवन में कभी-कभी ऐसा समय आता है, जब आपको लगता है कि आप समस्याउं से पूरी तरह गिर गए है, आपके चारों और समस्याई ही समस्याई होती है, इनसे निकलने का रास्ता कहीं भी मजर नजर नहीं आता है लेकिन दोस्तो कुछ जो तिस सास्तर में बताएगे ऐसे छोटे-छोटे से उपाई हैं जिन्हें अगर आप कर लेते हैं दो यकीन मानिए कि आपके जीवन ही बतल जाता है दोस्तो केले का पेड काफी पवित्र माना जाता है और कई धार्मिक कारेों में भी इसका प्रयोग किया जाता है दक्षिन भारत में केले बहुत बड़ी संख्या में उत्पन होते हैं धन्व ए सम्रदी के लिए केले के पेड की पूजा भी की जाती है केले के पेड़ की नियमित पूजा करने से माता लक्षमी बहुती शिग्र प्रसन हो जाती है माना जाता है कि सम्मर्दी के लिए केले के पेड़ की पूजा बहुती चल्दी फलदाई होती है गर की चार दीवारी में केले का व्रिक्ष लगाना बहुती सुम माना जाता है केले के व्रिक्ष का सीधा सम्मंद भगवान विश्णू और ब्रस्पती ग्रह से माना जाता है जिस किसी व्यक्ति को भी अपने जीवन में धन प्राप्ती की चाहू उसे पने गुरु ग्रह यानि की ब्रस्पती ग्रह को मजबूत करना चाहिए इसलिए भगवान विश्णु की अराधना करना, केले के पेड़ की पूजा करना वे ब्रस्पती ग्रह को मजबूत किये जाने वाले सभी कारे करना सीधे आपके घर में आर्थिक दृष्टी से जोड़े होते है ब्रस्पती ग्रह का कारक होने की कारण ही केले के पेड़ को करके इशान कोंड में लगाकर उसकी पूजा करने का विधान है गर के मुख्य द्वार और पिछले हिस्से पर केले के पौधे को नहीं लगाना चाहिए। केले के पौधे के आसपास हमेशा ही साप सफाई बनाये रखने चाहिए। आप केले का पेड लगाएं तो उसके तने पर एक लागं का धागा अवश्य लपेड दे। केले के पौधे की जड़ में प्रते दिन जल अरपित करें। वैसे तो केले के पेड की हरोज पूजा की जानी चाहिए। लेकिन कुछ खास अवसर जैसे की एकादसी, पूर्णमा, अमावश्य और खास तोर पर के वीरवार के दिन तो केले के पेड की विशेश रूप से पूजा अर्चना करनी चाहिए। केले की पेड की पूजा करने के लिए आप केले के पेड के पास एक देशी गी का दीपक अवस्य जलाएं। और कच्चे दूद को केले की पेड की ज शर्म या जिजग किये बिना आप माता लक्षमी का साक्षाथ वास मान करके केले के पेड़ के समक्ष बैठ जाए और हात जोड़कर अपने आपको अमीर बनाने के लिए कामना करते रहें। प्रति दिन ऐसा उपाए और पूजा करने से केले में विद्यमान साक्षाथ विश्नु और माता लक्षमी आपसे प्रसंद होकर आपको जल्दी धर्मान बना देती हैं। घर में अगर संतान हैं और उनके अगर सुखों की आप कामना करते हैं आप चाहते हैं कि उन्हें अपने जीवन में किसी भी प्रकार का कभी कश्ट ना हो तो केले के पेड़ का पौधा आपको घर में लाकर के अवश्य लगाना चाहिए। जिस प्रकार से केले का पौधा बढ़ा होता जाएगा आपके घर में सुख सम्रदीवी उसी प्रकार से बढ़ने लगेगी। ब्रसपती ग्रेका शुफल आपको मिलने लगेगा इतना ही नहीं बलकि आपके घर में बेवाहिक जीवन में आने वाली सभी कठनाईयां भी दूर हो जाएगी। दोस्तों आज की इस वीडियो में केवल इतना ही कल फिर आपसे बुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए दे में जादा धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखना ना बोले जाए बजरंग बली।